विक्रम भट और सुश्मिता सैन के रिलेशन्शिप के चर्चे एक जमाने में काफी उडए थे इस हद तक की इन दोनों के रिष्टे के चलते विक्रम भट और उनकी एक्स वाइफ के बीच तक्रार होने लग गई थी वाइल सुश्मिता सैन वस सीरिसली इन्वॉल्ड विद विक्रम भट शी नेवर कंफेस्ट अबाउट अलव स्टॉरी इन पॉब्लिक डोमेन पर रीसेंटली मानो जिसे पुराने किसे फिर उखड गए एक इंटिव्यू में अपने रिलेशन्शिप पर बात करते हुए विक्रम भट ने बताया कि उनकी और सुश्मिता सैन की लव स्टॉरी की कुछ किसे उन्होंने अपनी मूवी अनकही में बया किये हैं विक्रम भट ने बताया कि काफी हद तक अनकही मूवी में उनकी रिलाफ स्टोरी प्रेजेंट की गई है विक्रम भट ने बताया कि काफी हद तक अनकही मूवी में उनकी रिलाफ स्टोरी प्रेजेंट की गई है विक्रम भट ने ये भी रवील किया कि अपने इस कहानी को प्रिजेंट करते हुए उन्होंने ना सुष्मिता सेन ना ही उनकी वाइफ से पर्मिशन लिया। तो कि अबाट विक्रम भट सेर्ट, I only blamed myself in the movie, not सुष्मिता और my ex-wife's character. So why be upset? I have the right to blame myself. About Sushmita being upset with him over the film, Vikram Bhatt said, I don't know. I have never asked her. But I have all the rights over my own life and my own story. Not on anyone else's life. Vikram Bhatt से ये भी पुचा गया कि क्या उनके रलेशनशिप्स, be it with Amisha Patel और Sushmita सेन, left any negative impact on him and made it taxing for him. To which the director said, all my relationships have taught me something. The pain has brought me to where I am today. My spiritual journey would not have been the same had I not gone through those events. I believe that we all choose our lessons before we are born and I think I chose these. And I say it with honesty that you have to own every part of your life. Everything that has happened is my decision. I let it happen. Nothing that has happened to me has happened without my permission. Vikram Bhatt ने ये भी कहा कि उन्हें अपनी लाइफ के कोई भी डिसिजन से regret नहीं है. वो ये जरूर मानते हैं कि उन्होंने लाइफ में कही mistakes की होंगी but he doesn't regret anything. बतादे कि Vikram Bhatt ने आठ कॉने स्योर श्वेतामबरी सोनी के साथ 2020 में शादी की है.